हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही टेस्टी chicken की रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, Degi चिकन कोरमा। बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का, घर के ही मसालों से हम इसे रेडी करेंगे, जो खाने में बेहद स्वादिष्ट लगेगी। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए रेसिपी जान लेते हैं। सबसे पहले हम khusbudar masala बनाएंगे, जिसके लिए हम लिए हैं ज़ीरा वन टेबल स्पून और एक मोटी इलायची के दाने लिए हैं। काली वाली जो इलायची आती है उसके एक इलायची के दाने लीजिएगा, छिलके नहीं लीजिएगा। वन टीस्पून लिए हैं काली मिर्च, छोटा टुकड़ा दालचीनी, jayfal और javitri का लिए हैं। इन सभी को बहुत अच्छे से भून लेंगे। दो मिनट से ज़्यादा नहीं भूनिएगा वरना ये जल जाएगा। बस अब ये हो गया, अब इसे ठंडा करके dardra पीस लेंगे। दूसरी तरफ हम चढ़ा देंगे कढ़ाई और डाल देंगे तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो तीन मीडियम साइज के प्याज डाल देंगे और इस प्याज को अच्छे से लाल करेंगे। अच्छा सा कलर आ जाएगा। फिर इसे निकाल के और इसे पीस के साइड रख देना है। और हमेशा जब भी आप प्याज फ्राई करें तो तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए और हाई फ्लेम पे ही फ्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा सा कलर आ जाता है। तो बहुत अच्छा सा कलर आ गया। अब मैं इसे दबाते हुए निकाल के साइड रख दूँगी और इसे पीस लूँगी। और उसी तेल में मैं डाल रही हूँ तड़का। तड़के के लिए तेज़पत्ते, लौंग और हरी इलायची ली हूँ। आप चाहें तो तेल को कम कर सकते हैं। वैसे degi chicken में थोड़ा तेल ज़्यादा जाता है, वैसे आप इस अपने हिसाब से तेल कम कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दूँगी chicken. धुला हुआ chicken है, अच्छे से धुल के मैं साइड रख दी थी पहले ही। 700 ग्राम chicken के हिसाब से सारा कुछ मेजरमेंट मैं बता रही हूँ। हाई फ्लेम पे एक मिनट तक इसे भुनना है। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। देख सकते हैं टू टेबल स्पून डाली हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट और इसकी दो मिनट तक भुनाई करूँगी मीडियम टू लो फ्लेम पे ही। तो ये बहुत अच्छे से भुन गया, अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो गया है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। मसालों में जाएगा वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, थोड़ा सा जाएगा इसमें हल्दी पाउडर और वन टीस्पून जाएगा इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून ही इसमें जाएगा कुटा हुआ लाल मिर्च यानी कि चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। इन सभी को डालने के बाद मैं स्वाद के अनुसार नमक डालूँगी और इसे भूनूंगी बिना ढके हुए। अभी भुनना भी ढकना नहीं है हमें। तो दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ही इसे भुनना है फ्रेंड्स। ये अच्छे से जब भुन जाएगा दो तीन मिनट तक, फिर इसमें khusbudar masala जो मैंने रेडी किया था भून के, उसे इसमें डाल देना है। तो थोड़ा सा उसमें मैं बचा ले रही हूँ, बाकी सब मसाले उसमें डाल के और साथ ही साथ मैं डाल दे रही हूँ दही।
तो पाँच टेबल स्पून डाली हूँ इसमें दही। 700 ग्राम chicken के हिसाब से सभी कुछ डाल रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आपका chicken ज़्यादा है तो आप सब कुछ की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। मिक्स करने के बाद इसको कवर करके हमें 20 से 25 मिनट तक कुक करना है। तो देख सकते हैं इधर 20 मिनट हो गए हैं। लो फ्लेम पे ही मैं इसे कुक की हूँ। बहुत अच्छे से ये भुन गया है, मसाले बहुत अच्छे से खुशबू आ रही है। अब इसमें मैं डाल दूँगी पिसा हुआ प्याज जो मैंने फ्राई करके और पिसा हुआ प्याज रखा था ना, उसे डाल दूँगी और साथ ही साथ थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करूँगी ताकि प्याज मसाले chicken में अच्छे से मिल जाए और इसको कवर करके मैं रखूँगी पाँच मिनट तक। तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसको कवर करके मैं मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट तक कुक करूँगी। मीडियम टू लो फ्लेम कीजिएगा और बीच बीच में चला के चेक करते रहिएगा। तो पाँच मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स, देख सकते हैं कलर बहुत ही अच्छा आया है और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब इसमें हमें पानी ऐड कर देना है। मैं दो कप पानी ऐड करूँगी। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा पानी। दो कप पानी ऐड करने के बाद फ्रेंड्स इसे कवर करके हमें हाई फ्लेम पे बस दो मिनट तक कुक करना है, ज़्यादा नहीं करना है। पानी डालिए, उसके बाद हरी मिर्च डालिए, बिना कटे हुए हरी मिर्च डालिएगा, धनिया की पत्ती डालिएगा और जो khusbudar masala हमने बचाया हुआ था, एक तो मसालों के साथ मैं डाल दी थी और थोड़ा सा बचा के रखी थी, वो मैं अब डाल रही हूँ। ये बहुत ही अच्छा मसाला है, पूरे घर में इसकी खुशबू गूंज जाती है। और जब भी आप पानी डालिए तो गर्म पानी डालिए, कवर करके दो मिनट तक कुक करना है। दो मिनट के बाद देख सकते हैं मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दी हूँ और इसकी रंगत देखिए और टेस्ट में तो क्या ही कहना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना हुआ है। मैं इसकी ग्रेवी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। Degi चिकन कोरमा की ग्रेवी ऐसी ही दिखती है। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। इसे आप नान के साथ, रोटी के साथ, पराठे या फिर राइस के साथ खाइए, फुल्के के साथ भी खाइए। बहुत ही मज़ेदार लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो कैसी लगी आपको कोरमे की रेसिपी Degi चिकन कोरमा? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा।